हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी सीख सकते हैं। और इसमें हम नया करते क्या है, हम इसमें करते ये हैं कि हम vocab को Mnemonics की मदद से याद करने की कोशिश करते हैं। अगर Mnemonics नहीं बन पाती जिनके, उनके हम पिक्चर की मदद से या स्टोरी की मदद से याद करने की कोशिश करते हैं। और हमारी ये क्लास डेली 5 पी एम पे होती है और अभी तक हम लोगों ने 9 क्लासेस कर ली हैं। तो हमारी आज जो है वो एपिसोड 10, कह सकते हो कि क्लास 10, ठीक है। तो हमारी जो क्लास होती है वो होती है 20 से 25 मिनट की होती है, जिसमें हम बात करते हैं सारे vocab की भी कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट ग्रामर रूल्स की भी कर लेते हैं और पी वाई क्यू क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेते हैं। तो ये एक कंप्लीट पैकेज है english क्लास के लिए, ओके, सारे एग्जाम्स के लिए। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं आज क्लास। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है एफ्लिक्ट। एफ्लिक्ट मतलब क्या होता है? सताना। आप इसको बोल सकते हैं एनॉय, हैरेस, ऑपरेस, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर हम बात कर ले Antonyms की तो Antonyms हो जाएगा कंफर्ट, आरामदायक, ओके। तो आप इसको याद कैसे करोगे? ये एकदम इजी वर्ड है, एफ्लिक्ट मतलब सताना, ठीक है, सताना। तो आप यहाँ देख सकते हो, अगर कोई ओल्ड हो जाता है, उसको अगर आप घर पे अकेले छोड़ देते हो ओल्ड पर्सन को, उसके फैमिली साथ नहीं हो, तो वो एक तरह से आप उसको सता रहे हैं, एनॉय कर रहे हैं, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट वर्ड की। नेक्स्ट वर्ड है एजिटेटेड। एजिटेटेड मतलब होता है व्यथित या परेशान, ओके। इसके Synonyms की बात कर ले तो हो जाएगा अपसेट, परटर्ब्ड, डिस्टर्ब, ओके। अगर हम बात कर ले इसके Antonyms की तो Antonyms हो जाएगा काम, रिलैक्स। तो इस वर्ड को आप याद कैसे करोगे, इसके Mnemonics होने चाहिए। तो आप यहाँ पे पहले देखो, यहाँ पे कपल है, ये पत्नी है और ये पति है। तो पति को बार बार करे, ए जी ये कर लो, ए जी वो कर लो, ए जी बर्तन धुल लो, ए जी कपड़े साफ कर लो, तो पति परेशान हो गया। क्यों परेशान हो गया? बार बार उसको क्या सुनने को मिल रहा है, ए जी ए जी ये कर लो, ए जी वो कर लो, तो वो परेशान हो गया। तो आप इंडिया, इंडिया में रहते हो तो पता ही है कि पत्नी लोग ए जी ये कर लो, ए जी वो कर लो। तो आप देख सकते हैं एजिटेटेड का पहला ही मिल रहा है ए जी, ए जी ए जी कर रहा है बार बार, मतलब कि परेशान कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे करके आप इसको याद कर सकते हो। देख सकते हो इस बंदे को भी इसकी पत्नी का फोन आया, बेचारा परेशान हो गया कि आज पता नहीं क्या कह रही होगी। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारा एस्ले। एस्ले मतलब होता है गलियारा। इसके Synonyms की बात कर ले हो जाएगा पैसेज, कॉरिडोर, वॉकवे। ऐसा जगह मतलब कि जो पैसेज हो, कॉरिडोर वॉक अवे हो। जैसे कि देख सकते हैं ये प्लेन का या फिर ट्रेन का होता है जहाँ पे सीट्स एक तरफ रो में हो, इधर भी हो, और बीच का जो प्लेस रहता है इसी को बोलते हैं एसले, गलियारा। ठीक है, देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे लिखा हुआ है विंडो सीट आर्म आर्मरेस्ट और यहाँ पे है एसले सीट आर्मरेस्ट। तो ये जो स्पेस है इसी को कहते हैं एसले। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अलर्ट। अलर्ट मतलब होता है सतर्क, वॉचफुल, विजिलेंट, वॉचफुल, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर हम बात कर ले Antonyms क्या होंगे इसके, तो इनएटेंटिव, केयरलेसनेस, ये सब इसके Antonyms होंगे। तो अलर्ट तो बहुत इजी वर्ड है जो कि आप डे टू डे लाइफ में यूज करते हो, तो आपको ये आसानी से याद हो जाएंगे, इसके Mnemonics की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। आप ये देख लो, ऐसे वार्निंग का साइन होता है, कहीं पे स्कैम का अलर्ट, आजकल बहुत स्कैम चल रहे हैं तो आप स्कैम से अलर्ट हो रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा है एले। एले मतलब होता है शांत करना, इसको बोल सकते हैं रिलीव, एसुएज, सूद, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अगर हम बात करें Antonyms की, तो Antonyms होएगा इंक्रीज, बढ़ाना, इंटेंसिफाई करना। तो आप यहाँ पे देखो कि ये एक बच्चा है, कोई चुन्नू मुन्नू, और उसकी माँ है। ठीक है, तो बेचारा कोई परेशानी में है, कुछ गलती कर रखा है, तो बेचारा बहुत परेशान है, तो इसकी माँ क्या बोलती है, अले अले मेरा बच्चा क्या हो गया, ऐसे करके बोलती है, तो बेचारे का थोड़ा सा दुख दर्द शांत हो जाता है। जैसे कि बचपन में होते हैं ना कि हम गिर जाते हैं, तो अगर हम परेशान हो तो मम्मी क्या बोलती है, अले अले क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, तुम तो मेरा बहादुर बच्चा है, तो ऐसे करके वो हमें शांत कर लेती है। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं अले अले, तो एले याद हो जाएगा। अले अले बोलती है ना, तो एले याद कर लीजिए, तो आपको आसानी से याद हो जाएगा कि माँ से याद कर लीजिए। माँ जब भी पास होती है तो हम शांत हो जाते हैं, अगर हमें कोई प्रॉब्लम भी हो तो। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का सेक्शन। इसमें जो आज का वर्ड है वो है एम्बिगुअस। एम्बिगुअस मतलब होता है अनेकार्थी। बाई का कल मैंने बताया ही था, बाई मतलब दो या दो, दो होते हैं, ठीक है, मोस्टली दो। तो एम्बिगुअस का मतलब होता है अनेकार्थी, जिसके एक से ज्यादा अर्थ हो, capable of being understood in either of two or more possible sense and therefore not definite, मतलब एक से ज्यादा अर्थ हो, ठीक है। अब देख सकते हो कि यहाँ पे ये यस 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 लिख के नो लिखा है, तो आप इसको क्या समझोगे, यस भी समझ सकता है कोई, नो भी समझ सकता है। ऐसे आप ले सकते हो स्टोरी के फॉर्म में, एग्जाम्पल के फॉर्म में। यार आपके पास गर्लफ्रेंड है और उसने कोई चीज़ नो कहा, तो कभी-कभी उस नो का मतलब यस भी होता है। अगर आपको बोली कि नहीं नहीं मुझे चॉकलेट नहीं चाहिए और आप लेके नहीं गए, तो फिर आपकी क्लास लगेगी कि मैंने ना कहा तो तुमने नो ही समझा, यस था मेरा मतलब, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो, डिपिक्ट कर सकते हो। इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे कंफ्यूजिंग, इनएगमेटिक, इक्विवोकल। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है एम्बीवैलेंट। एम्बीवैलेंट मतलब उभयभावी, ठीक है, हैविंग और showing both good and bad feeling. ऐसा बंदा जिसको जो अच्छा और बुरा दोनों फीलिंग्स हो, ऐसा सिचुएशन हो जाए जहाँ पे हमें अच्छा भी फील हो और बुरा भी फील हो, तो ऐसा कै-, कैसे सिचुएशन होता है? अगर कोई स्टूडेंट हो जो पढ़ाई के लिए अपने घर को छोड़ता है तो उसे अच्छा भी फील होता है कि चलो आज़ादी भी मिल गई, लेकिन साथ ही साथ बुरा भी फील होता है कि अब हम घर का खाना मिस करेंगे, घर वालों से दूर हो गए। तो ऐसे याद कर सकते हो कि जब हम हॉस्टल्स में जा-, जाते हैं, हायर एजुकेशन के लिए बाहर जाते हैं, तो उस समय हमें अच्छा भी फील होता है और बुरा भी फील होता है, तो उसको हम बोल सकते हैं एम्बिवेलेंट हो जाते हैं फीलिंग्स, ठीक है। तो नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट है एमनेबल। एमनेबल मतलब होता है आज्ञाकारी। तो सबसे ज़्यादा आज्ञाकारी क्या कौन होता है? तो डॉग होता है। तो इसका जो मतलब है वो डॉगमेटिक भी होता है, amenable dogmatic. Readily reacting to suggestion and influences, willing to be guided और कंट्रोल। ऐसा बंदा जो कि गाइड करने के लिए, कंट्रोल होने के लिए एकदम हमेशा तैयार हो, तत्पर हो। जैसे कि आप पेट रखते हो, डॉग रखते हो, तो आप उसको घुमाने ले जाओ, घूमने के लिए तैयार होगा। आप उसको जो करो वो उसके लिए तैयार होता है, आप आज्ञाकारी होता है एक तरह, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लो। नेक्स्ट है एमनेसिया। एमनेसिया मतलब होता है भूलने की बीमारी। अ पार्शियल और टोटल लॉस ऑफ मेमोरी, या तो थोड़ा या फिर पूरा हो जाता है मेमोरी लॉस, ठीक है। अगर आप ओल्ड एज में पहुंचते हो, जब ओल्ड एज आती है तो हम धीरे धीरे चीज़ों को भूलने लगते हैं, ठीक है। तो एमनेसिया की प्रॉब्लम हो जाती है बहुत सारे ओल्ड एज में। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, जब बूढ़े होते हैं तो क्या होता है, बहुत चीज़ें हम भूलते हैं, तो भूलने की बीमारी हमें लगने लगती है। और exam आए तो exam में भी हम लोग भूल जाते हैं, एग्जामिनेशन हॉल में हो तो सारा पढ़ा हुआ भूल जाते हैं, शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होती है हमारी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एमनेस्टी। एमनेस्टी मतलब है राज्य क्षमा, okay. An official pardon, the formal act of liberating someone, ठीक है। किसी को फॉर्मल, अ, पार्टी पार्डन दे दे, ऑफिशियल पार्डन दे दे। जैसे देखते हैं पहले होते थे राजा महाराजा होते थे, अगर कोई चोरी डकैती करे बेचारा, अगर बहुत ही मासूम हो, उसे गलती से हो गई हो, तो उसे क्या करते हैं, क्षमा कर देते थे। तो एमनेस्टी राज क्षमा होता थी, क्योंकि वो राजा है तो जो क्षमा देगा तो राज क्षमा होगा, तो वहीं से लिया गया वर्ड एमनेस्टी, ओके। ऑफिशियल, जहाँ भी ऑफिशियल क्षमा दिया जाए तो उसको एमनेस्टी बोलते हैं, एन ऑफिशियल पार्डन उसको बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेज का सेक्शन है। तो पहला ईडियम है और हेयर ब्रेथ एस्केप। कल पढ़ा था हेयर ब्रेथ, बहुत ही नैरो गैप, एकदम नैरो एस्केप हो, तो इसका मतलब ये होगा नैरो एस्केप, बाल बाल बचना। क्योंकि अगर आप देख सकते हैं, अगर आपका हेयर होगा तो वो इतना पतला होता है कि जिसको मेजर करते हैं तो बहुत ही कम होता है, तो उतने गैप से बच जाना, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कपल है, ये एक्सीडेंट से बच गए, एकदम नैरो गैप, नहीं तो इस कार से इसकी टक्कर हो जाती। जैसे यहाँ पे इस दोनों कार में टक्कर हो गई, ये कार जा रहा था तो इनसे टक्कर हो जाती इन कपल की। तो ये कह सकते हैं कि it was hair breadth escape for couple on road. Okay, next बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा है a hard nut to crack, मतलब क्या है, लोहे के चने चबाना। अगर लोहे के चने चबाने पड़े तो बहुत ही मुश्किल काम है, हमारे दांत भी टूट सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये बंदा नट को फोड़ रहा है। नट मतलब होता है अखरोट भी बोल सकते हैं, ठीक है, नट मतलब अखरोट ही होता है। जो भी हार्ड सेल वाले फल होते हैं उनको नट बोलते हैं। तो इससे टूट नहीं रहा है, बहुत ही हार्ड है। तो देख सकते हैं बंदा कितना परेशान हो रहा है। तो क्या बोल सकते हैं इसको, डिफिकल्ट टास्क और difficult problem to solve. Task difficult होगा या कोई प्रॉब्लम डिफिकल्ट होगी, और टफ चैलेंज और डिफिकल्ट पर्सन। ओके, तो अगर vocab की बात करें तो vocab और हार्ड नट टू क्रैक होता है exam में। ओके, नेक्स्ट बात करें। नेक्स्ट है अ हॉर्नेट नेस्ट, ठीक है, मतलब अप्रिय स्थिति। हॉर्नेट होता है, ये देख सकते हैं ततैया जैसे ही होती है, जो कि बहुत ही विषैली होती है, बहुत काटती है। अगर आप इसको छेड़ दो तो बढ़िया से काट लेती है और पूरा सूजन ही सूजन हो जाएगा। तो आप इसको हाथ लगाना नहीं चाहोगे, तो आपके लिए अप्रिय स्थिति होगी कि आप कहीं पे पहुँचे और देखा कि हॉर्नेट का नेस्ट है, तो आप वहाँ पे घबरा जाते हो कि अरे यार यहाँ पे संभल के रहना है, नहीं तो कुछ भी हो सकता है। तो हॉर्नेट नेस्ट का मतलब हो जाएगा एन अनप्लीजेंट सिचुएशन और ट्रबलसम सिचुएशन, मतलब ऐसी स्थिति जो आपके अनुकूल ना हो। ओके, नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट है अ हॉट पोटैटो, मतलब क्या होता है, विवादास्पद मुद्दा जिस पर विवाद चल रहा हो, रिसेंट मुद्दा जिस पर बहुत ही विवाद चल रहा हो, बोल सकते हैं एक कंट्रोवर्शियल इशू। इसको याद करने के लिए आप बस इस पिक को याद कर सकते हो, कुछ कहने की जरूरत नहीं होगी, आप लोग सभी जानते होंगे इस मूवी के बारे में और क्यों अभी हॉट पोटैटो बना है। तो आप इस मूवी को ध्यान में रख के इस ईडियम्स का मीनिंग आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ हाउस ऑफ कार्ड्स, मतलब ताश का घर, असुरक्षित योजना। अगर आप कार्ड से घर बनाते हो, ठीक है, तो क्या होगा, वो बहुत इनसिक्योर होगा, क्योंकि अगर किसी ने थोड़ी सी फूंक मार दी सारा ढह जाएगा, आपका घर टूट जाएगा। तो इसलिए कहते हैं ताश के पत्तों का घर नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि वो बहुत ही इनसिक्योर स्कीम होगा, ठीक है। तो देख पा रहे होंगे कि अभी तक हम लोगों ने हाफ सेंचुरी कर ली है vocab की, चाहे वो ईडियम फ्रेज हो, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो, या फिर हमारे Synonyms Antonyms हो। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा आ गया पेंडोरा बॉक्स, भानुमति का पिटारा। आपको पता है कि पिटारे में क्या होता है, तो पिटारे में होता है हंड्रेड गोल्डन रूल्स की सीरीज चल रही है इसमें, जो कि एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट में बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की बात कर रहे थे, तो आज सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का लास्ट, इसके बाद हम दूसरा टॉपिक करेंगे, ठीक है। तो आज का जो है वो क्या कह रहा है सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का रूल, कि अगर कोई भी सब्जेक्ट हो, ठीक है, अगर वहां पे रिलेटिव प्रोनाउन हो, वर्ब के पहले अगर रिलेटिव प्रोनाउन हो, तो जो वर्ब होता है वो कैसे लगेगा, किसके अकॉर्डिंग लगेगा, किस सब्जेक्ट के, तो जो सब्जेक्ट एंटीसीडेंट होगा उसके अकॉर्डिंग ही लगेगा। अब जैसे देख सकते हैं ये इनकरेक्ट होगा, I who is your friend will guard your interest लिखा है, तो यहाँ पे हु जो होगा वो रिलेटिव प्रोनाउन है, और जब पता है कि रिलेटिव प्रोनाउन आएगा तो जो वर्ब आएगा वो एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आएगा, तो आई के अकॉर्डिंग यहाँ पे वर्ब आना चाहिए, तो यहाँ पे एम लगाएंगे, I who am your friend will guard your interest. ये ऐसे बहुत एरर detection में देखने को मिलते हैं क्वेश्चन, तो आप इसको एक बार देख लो, गो थ्रू कर लो, और क्लास ओवर होने के बाद भी आप pdf मिलेगा तो वहाँ पे एक बार इसको जरूर देख के जाना, exam से पहले तो जरूर देख के जाना, इस पर बहुत सारे सवाल आते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आंसर का सेक्शन आ गया है, ठीक है। तो ये cgl थर्ड दिसंबर की शिफ्ट वन नहीं, शिफ्ट टू की होगी, सॉरी ये शिफ्ट टू की होगी, एरर हो गया यहाँ पे। तो ये शिफ्ट टू की vocab की बात करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है कि आपको दस सेकेंड मिलते हैं और आप क्वेश्चन के आंसर करने पड़ते हैं। तो इसमें जो फिल इन ब्लैंक्स करना है वो आपको ईडियम करना है, ठीक है। तो आपको दस सेकेंड मिलते हैं, चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर करिएगा। चलिए आपका टाइम अप हो गया। मैं बता दूं जो इसका सही आंसर होगा वो होगा लेफ्ट नो स्टोन्स अनटर्न। तो ऐसा कि, कि अगर आपको अपने मदर को कन्वे करना हो, हामी भरवाने के लिए, कोई भी चीज़ में हामी भरवाने के लिए कन्वे करना हो, तो आप क्या करते हो, सारे तरीके आजमा लेते हो, मतलब कि लेफ्ट नो स्टोन्स अनटर्न, ऐसा कोई पत्थर नहीं बचता जिसको आप उलट फेर नहीं करते हो, मतलब कि ऐसा कोई भी तरीका नहीं बचता जो आप नहीं अपनाते हो कि ताकि वो हाँ कर दे आपकी कोई भी बात के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Synonyms बताना है ऑब्लिगेटरी का, दस सेकेंड मिलेंगे। ऑप्शन है unnecessary, compulsory, choose and optional. बहुत इजी वर्ड है, बहुत बार पूछा जा चुका है ssc में, तो अभी तक आपको याद भी हो गया होगा इसका मतलब। तो चलिए टाइम अप हो गया। तो ऑब्लिगेटरी का मतलब होता है कंपलसरी, इसके Synonyms है कंपलसरी। ऑब्लिगेटरी मतलब क्या होता है, कंपलसरी है यानी कि मैंडेटरी है, अनिवार्य। अननेसेसरी आपको पता ही है, चूजन भी आपको पता है, ऑप्शनल भी पता है। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। ये सब इजी वर्ड है, आप लोग को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा Antonyms बताना आपको अट्रैक्ट्स का। ये भी बहुत इजी है, आप अभी तक कर दिए होंगे आंसर। चार ऑप्शन है, एम्बॉडीज, श्राउड्स, इल्यूडिकेट, डिटर्स।
ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जा चुका है, ऐसे ही इजी इजी क्वेश्चन ही exam में आते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर होगा वो होगा डिटेल्स, ठीक है। और हम बात कर ले अट्रैक्ट, अट्रैक्ट मतलब क्या होता है? अट्रैक्ट मतलब होता है आकर्षित करना किसी भी चीज को, ओके। अगर बात करें इम्बॉडीज, इम्बॉडीज मतलब होता है किसी बात का श्रेष्ठ होना, श्रेष्ठ उदाहरण होना। इसको हमने लास्ट दो क्लास में किया है इस वर्ड को, तो आपको पता ही होगा। इसको बोल सकते हैं पर्सोनिफाई भी बोल सकते हैं, इपिटोमाइज भी बोल सकते हैं। और बात करें श्राउड, श्राउड मतलब होता है कफन, इसका मतलब होता है कफन, श्राउड का मतलब होता है कफन, ठीक है। और बात करें इल्यूडिकेट्स का मतलब होता है, इल्यूडिकेट्स मतलब होता है व्याख्या करना, ओके, एक्सप्लेन, क्लैरिफाई, इल्यूसिडेट्स मतलब व्याख्या करना। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमें Antonyms बताना है अंडरलाइन वर्ड सीवियर का। सीवियर का चार ऑप्शन है, विदर, सिक, जेंटल, वरेसियस। सीवियर मतलब होता है, चलिए टाइम अप हो गया। सीवियर मतलब होता है क्या होता है? कठोर, कोई भी चीज कठोर। सीवियर मतलब होता है कठोर, जिसको बोल सकते हैं एक्सट्रीम, हार्ड, ठीक है। तो इसके Antonyms की बात करें तो क्या हो जाएगा? इसके Antonyms हो जाएगा जेंटल। हार्ड का Antonyms आपको पता है जेंटल होगा। विदर का मतलब पता कर ले, विदर मतलब क्या होता है? विदर, विदर मतलब होता है मुरझा जाना, कोई भी चीज फेड अप होगा, इसको बोल सकते हैं फेड अप, ठीक है, ड्राई अप, जो मुरझा जाए, विदर हो जाता है। सिक मतलब बीमार, आपको पता है। वरासिस मतलब होता है पेटू, जो कि बहुत ज्यादा खाए, ग्लूटन भी बोल सकते हैं, ग्रीडी भी बोल सकते हैं, ओके। नेक्स्ट की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन है ईडियम बताना है आपको, ईडियम का मीनिंग बताना है, एट एन आर्म्स लेंथ। बहुत इजी मीन वो ईडियम है, बहुत बार पूछा जा चुका है ssc में। चार ऑप्शन है, आपको फटाफट आंसर करिएगा। चलिए अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। एट एन आर्म्स लेंथ मतलब होता है एट ए डिस्टेंस, हाथ की दूरी पे, मतलब कि दूरी पे ही होगा। चलिए नेक्स्ट की बात कर ले। नेक्स्ट आपको Synonyms बताना है, वर्ड जो है हिस्टेरिकल का Synonyms बताना है। चार ऑप्शन है, इमोशनल, डेंजरस, फनी, स्कैरी। तो चलिए फटाफट आंसर करेंगे। चलिए मैं इसका मतलब बता देता हूँ। हिस्टेरिकल मतलब होता है फनी, ठीक है, हास्यजनक, तो इसका जो Synonyms हो जाएगा वो फनी होगा। और बात करें इमोशनल का होता है भावनात्मक, भावनात्मक होता है, ठीक है। डेंजरस खतरनाक, स्कैरी डरावना।
चलिए नेक्स्ट बात पे। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिनको vocab की जरूरत है, जो कि एक कंप्लीट क्लास चाहते हैं, कम समय में सारा कुछ डिस्कस हो जाए, क्वेश्चन भी प्रैक्टिस हो जाए, पी वाई क्यू, vocab भी कंप्लीट हो जाए और ग्रामर के रूल्स भी इंपॉर्टेंट उसके डिस्कस हो जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।